Hello student, this is Abhishek here और स्वागत है आपका हमारे चैनल Study Class पे। तो जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं कि आपका प्रथम वर्ष का विषय पूर्व बाल्यावस्था परिचर्या एवं शिक्षा का प्रश्न पत्र से रिलेटेड वीडियो होने वाला है। इस वीडियो में हम 2023 में आया गया प्रश्न पत्र, जी हाँ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर 2023 में जो आया था उस प्रश्न पत्र की बात करेंगे। तो ये हमारा पीवाईक्यू है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है और इस क्वेश्चन पेपर में किस प्रकार के क्वेश्चंस आए थे और प्रश्न पत्र कैसा आता है इस विषय का, ये आपको जनरल आइडिया लग जाएगा इस क्वेश्चन पेपर को देखकर और 2023 के पीवाईक्यू भी आप देख पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के, लेकिन छोटी सी रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब करने की और बेल नोटिफिकेशन ऑल पर रखने की, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, तो जरूर कीजिए। साथ ही साथ इस इकाई का वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर का वीडियो मैंने पूरा बनाकर वन शॉट वीडियो डाल दिया है, वो आप देखकर सभी इकाई के, इस विषय के सारे इकाई के वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर हल कर सकते हो। साथ ही साथ इसका आपको मैराथन लेक्चर भी मिल जाएगा, प्लेलिस्ट से जरूर चेक करें आप एक बार। चलिए तो शुरू करते हैं। देखेंगे तो ऐसे ही आपको विषय, प्रथम वर्ष का विषय पूर्व बाल्यावस्था परिचर्या एवं शिक्षा, हिंदी इंग्लिश दोनों वर्जन में आता है, तीन घंटे का पेपर होता है और सत्तर मार्क्स का ये होगा, ये ध्यान रखेंगे। और वही नियम जो मैंने हर बार कहा है, सिर्फ रटना नहीं है, सिर्फ पेज नहीं भरना है भाई, आपको शब्द सीमा में लिखना है, है ना। शब्द सीमा दी है तीस, पचहत्तर, एक सौ बीस, एक सौ पचास, है ना, इनको ध्यान में रखना भाई। तो इस प्रकार से शब्द सीमा दी जाती है, तो शब्द सीमा में लिखना पड़ता है। उसी को इंग्लिश में भी इधर दिया हुआ है, तो वो हम नहीं देखेंगे। एक तो हो गया हमारा। फिर चलिए आगे बढ़ते हैं। तो शुरुआत होती है वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर से। तो याद रखिएगा पहले पेज पर वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर ही लिखना है आपको हमेशा आंसर शीट की, उसके बाद आप इधर उधर कर सकते हैं, पर पहले वस्तुनिष्ठ ही लिखना है, ये नियम में दिया रहता है, ठीक है। पहले भी मैं आपको बता रहा हूं, आपने देखा भी होगा ना कि भाई आप देखोगे तो वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर है एक से तीन तक, इनके उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका प्रथम पृष्ठ पर ही लिखिए, ऐसा लिखा हुआ डायरेक्टली, तो आपको फॉलो तो करना पड़ेगा, ठीक। आगे बढ़ेंगे। व्यवहार संबंधी कठिनाइयों के प्रकार कौन से हैं, ठीक, ये आपको पूछा गया है इस प्रकार का, तो यहां से आपको उत्तर एक चुनना है इसमें से। व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन ही सीखना है, ये परिभाषा किसने दी है। प्रतिदिन योजना में गतिविधि होनी चाहिए, यह किस चीज की योजना में शामिल होता है। अवलोकन की परिस्थिति क्या है, अवलोकन की परिस्थिति स्थिति क्या होती है। फ्राबेल के शिक्षा दर्शन पर आधारित विद्यालय कौन सा है, कौन सा विद्यालय जो है फ्राबेल के शिक्षा दर्शन पर आधारित है, है ना। तो ये चीजें इसी को इंग्लिश में भी यहाँ पर दिया गया पूरी तरह से, आप देखोगे तो वही पूरा टॉपिक इंग्लिश में भी यहाँ पर है। आगे बढ़े तो यहाँ आप देखेंगे रिक्त स्थान, इसमें एक फायदा क्या मिल जाता है कि आप देखो यहाँ पे ब्रैकेट में ही उत्तर दिए थे और इसमें से एक चुनना था यहाँ पर, है ना, ऑप्शंस, यानी रिक्त स्थान में भी ऑप्शन मिल रहे हैं, ये भी एमसीक्यू जैसा ही है। पियाजे के अनुसार औपचारिक क्रियात्मक अवस्था कौन से कौन से वर्ष तक की होती है। शिक्षण आव्यूह में भाई कौन सा कार्य सम्मिलित है। फिर बालक के विकास की प्रथम पाठशाला क्या है, परिवार या नर्सरी विद्यालय। कपड़े पहनने का कौशल किस उम्र में आता है, छह वर्ष या चार वर्ष। एक गामक विधि है, कौन सा, तैरना या बैठना। गामक मतलब भाई चलने वाली, तो कौन सी विधि, तैरना बैठना, ठीक।
उसी को यहाँ पर इंग्लिश में दिया है, आपके जो उत्तर है वो जो आपका फिल द ब्लैंक्स यानी दोनों वर्जन में आता है। तो अगर आपको कोई शब्द समझने में कभी तकलीफ होती है तो आप इधर हिंदी का या इंग्लिश का सहारा लेकर लिख सकते हैं बढ़िया से, ठीक। देखिए, संज्ञानात्मक विकास के जनक कौन माने जाते हैं? जीन पियाजे सब लोग जानते हैं। वार्षिक कार्यक्रम योजना में जुलाई माह की प्रस्तावित गति बतलाइए। सामाजिक अंतःक्रिया के, ये लेसन प्लान की तरह है, ठीक है। सामाजिक अंतःक्रिया के द्वितीय उद्दीपक के उदाहरण लिखिए। डॉक्टर मारिया मॉन्टेसरी ने कौन से विद्यालय प्रारंभ किया? तो मॉन्टेसरी विद्यालय। समेकित बाल विकास सेवाओं का प्रारंभ कब हुआ था? ये सब एक वाक्य में उत्तर देना है, एक शब्द नहीं लिखा है। वैसे तो एक शब्द या एक वाक्य में आता है, पर यहाँ पर क्या लिखा है, सीधा एक वाक्य में। तो हमें एक शब्द में किसी का उत्तर मत लिखना, पूरा वाक्य लिखना पड़ेगा, ध्यान रखना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर दो मार्क्स वाले क्वेश्चंस, और यहाँ पर आपको ऑप्शंस भी दिखाई देंगे आपको कि हाँ भाई यहाँ पर ऑप्शंस भी यहाँ पर मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये देखिए, पहला, राष्ट्रीय रक्त अल्पता प्रोफाइलिक्स कार्यक्रम क्या है? What is national nutrition anaemia prophylaxis programme. इसके और में क्या पूछा है, जननी सुरक्षा योजना क्या है? What is mother security plan. MP में जननी सुरक्षा योजना होती है ना, जिससे एंबुलेंस चलती है, जो वो होती है। तो क्रियाकलाप आधारित शिक्षण विधि के गुण लिखिए, परियोजना विधि के सोपान लिखिए, और में है। क्वेश्चंस का आइडिया ले लो भाई कि कैसे क्वेश्चंस आए थे पिछली बार 2023 में, तो इस बार आएंगे। इसमें से आपको 30% तक तो रिपीट भी होगा, ये भी ध्यान रखना। इन सब के उत्तर आपको नोट्स में मिल जाएंगे, नोट से बाहर कुछ नहीं जाता। तो ये सब आप पढ़े, हमारे नोट्स जरूर परचेस करें दिए गए नंबर पर मैसेज करके, ठीक। प्रारंभिक बाल्यावस्था में देखभाल कार्यक्रम में शिक्षक की भूमिका लिखिए, या प्रारंभिक बाल्यावस्था में देखभाल परिचर्या के क्रियान्वयन में निर्देशित सिद्धांत लिखिए। आगे बढ़े, ऐसे प्रश्न आते हैं, ऐसे प्रश्न आए हुए हैं। रेटिंग स्केल क्या है, साक्षात्कार इंटरव्यू से आप क्या समझते हैं, अभिभावक शिक्षक संघ की असफलता के कारण लिखिए। सीखने में मनोवृत्ति का नियम बतलाइए, सीखने में लर्निंग में अधिगम में मनोवृत्ति का नियम बतलाइए। फिर आया था शाला पूर्व तैयारी की रचनात्मक गतिविधियां लिखिए, स्कूल के पहले की जो तैयारियां होती हैं उसकी रचनात्मक गतिविधि। फिर समेकित, समेकित बाल विकास सेवाओं का संगठन बतलाइए। अगला, प्रारंभिक बाल्यावस्था में देखभाल एवं शिक्षा, ईसीसी जिसे बोलते हैं, early childhood and child education, ठीक। समेकित का एम यानी write the aims of integrated child development services, यानी कि समेकित शिक्षा की सेवाओं का उल्लेख कीजिए। ये प्रश्न आए हुए, ये पीवाईक्यू है। <coughs> आगे देखिए, बच्चों के वैदिक बौद्धिक खेल बताइए, बच्चों के लिए जो बौद्धिक दिमाग वाले खेल होते हैं उनको बताइए। शतरंज लिख सकते हैं आप, है ना, सुडोकू लिख सकते हैं। बालकों के प्रयोगात्मक खेल बतलाइए। बालकों को मानसिक स्वास्थ्य में सुधार विद्यालय का योगदान बतलाइए। बच्चों का मेंटल हेल्थ कैसे सुधर सकता है, इसमें स्कूल कैसे योगदान देता है, वो लिखिए। सीखने के नियमों का शैक्षिक महत्व बतलाइए। सीखने के लिए जो नियम है उन नियमों का शैक्षिक महत्व। सीखने की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। जब सीखते हैं तो उसमें क्या-क्या विशेष होता है, तो सीखने की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। फिर पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। और उसके बाद है, ये सब और में आए हुए हैं।
शैशव अवस्था और प्रारंभिक बाल्यावस्था की प्रमुख क्रियाओं का वर्णन कीजिए और मैं खेलों के महत्व का वर्णन कीजिए, ठीक। अब इसके लास्ट पेज की ओर बढ़े तो उसमें जो मिले हमको, क्षेत्र भ्रमण के प्रकारों का वर्णन कीजिए, समावेशी कक्षा कक्ष में सहयोगी अधिगम की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। आप देखोगे बहुत सारी चीजों में प्रकारों का, विशेषताओं का, महत्व का वर्णन कीजिए, वर्णन कीजिए, विशेषता बतलाइए, विशेषता का वर्णन कीजिए। तो इस प्रकार के प्रश्न बहुत आते हैं, तो पढ़कर जाना जरूर, ठीक। खेल गतिविधियों का नियोजन किस प्रकार करना चाहिए और मैं विशेष आवश्यकता वाले बालकों के लिए शिक्षण अधिगम रणनीतियां समझाइए, एक्सप्लेन कीजिए। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को कैसे सिखाएंगे, उनके लिए सिखाने की प्लानिंग क्या होगी। प्रश्न, शारीरिक विकास को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। और मैं पूछा है स्वाभाविक अवलोकन की आवश्यकता वालों का, इन बातों का वर्णन कीजिए। तो इस प्रकार के प्रश्न पूछे। यहाँ पर देखो ईसीसी फिर से रिपीट हुआ है, ECCE early childhood and childhood, early childhood care and child education. तो ईसीसी की बार बार पूछा है, इसका नेचर बतलाइए, इसकी प्रकृति का वर्णन कीजिए। और क्या है, आंगनवाड़ी में कौन से उपकरण उपलब्ध होने चाहिए, आंगनवाड़ी में कौन सी चीजें उपलब्ध होनी चाहिए, ये प्रश्न। और लास्ट के जो दो प्रश्न है, कक्षा के बाहर की अनौपचारिक अधिगम गतिविधि का वर्णन कीजिए। और मैं पूछा है बचपन के प्रारंभिक वर्षों में बालकों के साक्षरता भाषा अधिगम के लिए कौन से प्रयास करने चाहिए, यानी बच्चे के शुरुआती दिनों में उन्हें भाषा सिखाने के लिए कौन सी मेथड अपनाएंगे, क्या मेहनत करेंगे। बालवाड़ी से संबंधित आवश्यक तत्वों की विवेचना कीजिए। बालवाड़ी संबंधित जो भी चीजें चाहिए होती है बालवाड़ी में, उन चीजों का आपको क्या करना है, विवेचना करना, मतलब उसके बारे में बात करनी है, डिटेल में लिखना है। शिशु शिक्षा शिक्षक की विशेषताओं को समझाइए। शिशु शिक्षा शिक्षक की विशेषताओं, यानी ऐसा शिक्षक जो शिशुओं को शिक्षा देता हो, उस शिक्षक की विशेषता क्या है उसको समझाना है, ठीक। Explain the characteristic of a pre primary teacher, जो प्री प्राइमरी टीचर होता है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को समझाना है, क्लियर। तो ये हो गया 2023 का प्रश्न पत्र, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। इसी के साथ प्लेलिस्ट में आपको 2022 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिलेगा, वो भी आप देख पाएंगे। तो स्टूडेंट्स इन क्वेश्चन से आप आइडिया लीजिए कैसा क्वेश्चन पेपर आया था और कैसा आ सकता है, और इन सब के जवाब आपको हमारे कोर्स में मिल जाएंगे, नोट्स में मिल जाएंगे। तो दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज करके कोर्स परचेस कीजिए। अब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो ऐप की लिंक मिलेगी, ऐप डाउनलोड करके ऐप पर ही कोर्स परचेस कर लेना है और पूरी परीक्षा की तैयारी अच्छे से हो जाएगी। अन्य वीडियोस के लिए आप हमारा प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, प्लेलिस्ट में वीडियोस देखें, आपको पूरी सफलता मिलेगी परीक्षा में। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहे हमारा चैनल। और हाँ, अपने दोस्तों के साथ ही शेयर जरूर करें, परीक्षा केंद्र पर, एग्जाम सेंटर पर उनसे Study Class के बारे में बात करें, उन्हें बताएं कहाँ से पढ़े हैं और उनको ये सुझाव जरूर दें। साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन कॉल पर करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए देखते रहे हमारा चैनल Study Class.